C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय सात, पौधे एवं जंतुओं का संरक्षण, पृष्ठ संख्या सतहत्तर से पृष्ठ संख्या नवासी तक। तो आइए सुनते हैं अध्याय सात, पौधे एवं जंतुओं का संरक्षण। हमने देखा था कि कक्षा सात में बूझो एवं पहेली ने प्रोफेसर अहमद एवं टीबू के साथ वन भ्रमण किया था। वो अपने सहपाठियों के साथ अपने अनुभव बांटने के लिए बहुत उत्सुक थे। कक्षा के दूसरे सहपाठी भी अपने-अपने अनुभव बांटने के लिए अत्यंत उत्सुक थे, क्योंकि उनमें से कुछ भरतपुर Abhyaranya भ्रमण करने गए थे। कुछ ने काजीरंगा Rashtriya Udyaan, लोकचाऊ वन्य जंतु Abhyaranya तथा ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर रिजर्व यानी वृहद निकोबार जैव मंडल संरक्षित क्षेत्र, बाघ संरक्षित क्षेत्र इत्यादि के बारे में सुना था। पहेली ने पूछा, राष्ट्रीय उद्यानों, वन्य जंतु अभयारण्यों एवं जैव मंडल संरक्षित क्षेत्रों को बनाने का क्या उद्देश्य है? सात दशमलव एक, Vanonmoolan एवं इसके कारण। हमारी पृथ्वी पर नाना प्रकार के पौधे एवं जंतु पाए जाते हैं। ये मानव जाति के अस्तित्व एवं भली प्रकार से रहने के लिए आवश्यक होते हैं। आज इन जीवों के अस्तित्व के लिए Vanonmoolan एक बहुत बड़ा खतरा बन गया है। हम जानते हैं कि Vanonmoolan का अर्थ है वनों को समाप्त करने पर प्राप्त भूमि का अन्य कार्यों में उपयोग करना। वन में वृक्षों की कटाई इन उद्देश्यों से की जाती है। कृषि के लिए भूमि प्राप्त करना, घरों एवं कारखानों का निर्माण, फर्नीचर बनाने अथवा लकड़ी का ईंधन के रूप में उपयोग। दावानल एवं भीषण सूखा भी Vanonmoolan के कुछ प्राकृतिक कारक हैं। क्रियाकलाप सात दशमलव एक। अपनी सूची में Vanonmoolan के अन्य कारणों को लिखिए तथा इन्हें प्राकृतिक एवं मानव निर्मित में वर्गीकृत कीजिए। सात दशमलव दो Vanonmoolan के परिणाम। पहेली एवं बूझो ने Vanonmoolan के परिणाम याद करने का प्रयास किया। उन्हें स्मरण है कि Vanonmoolan से पृथ्वी पर तापमान एवं प्रदूषण के स्तर में वृद्धि होती है। इससे वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर बढ़ता है। भौम जल स्तर का भी निम्नीकरण हो जाता है। उन्हें पता है कि Vanonmoolan से प्राकृतिक संतुलन भी प्रभावित होता है।
प्रोफेसर अहमद ने उन्हें बताया था कि यदि वृक्षों की इसी प्रकार अनवरत कटाई चलती रही तो वर्षा एवं भूमि की उर्वरता में कमी आ जाएगी। इसके अतिरिक्त बाढ़ तथा सूखे जैसी प्राकृतिक आपदाओं की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। बूझो ने पूछा, Vanonmoolan से एक ओर जहाँ वर्षा में कमी आती है तो दूसरी ओर बाढ़ आना कैसे संभव हो सकता है? याद कीजिए कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधों को भोजन बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता होती है। कम वृक्षों का अर्थ है कार्बन डाइऑक्साइड के उपयोग में कमी आना, जिससे वायुमंडल में इसकी मात्रा बढ़ जाती है। क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड पृथ्वी द्वारा उत्सर्जित ऊष्मीय विकिरणों का प्रग्रहण कर लेती है। पृष्ठ अठहत्तर। अतः इसकी मात्रा में वृद्धि के परिणाम स्वरूप विश्व उष्णन होता है। पृथ्वी के ताप में वृद्धि के जलचक्र का संतुलन बिगड़ता है और वर्षा दर में कमी आती है, जिसके कारण सूखा पड़ता है। मृदा के गुणों में परिवर्तन आने का मुख्य कारण Vanonmoolan है। किसी क्षेत्र की मृदा के भौतिक गुणों पर वृक्षारोपण और वनस्पति का प्रभाव पड़ता है। कक्षा सात का स्मरण कीजिए कि वृक्ष किस प्रकार मृदा अपरदन को रोकते हैं। भूमि पर वृक्षों की कमी होने से मृदा अपरदन अधिक होता है। मृदा की ऊपरी परत हटाने से नीचे की कठोर चट्टानें दिखाई देने लगती हैं। इससे मृदा में ह्यूमस की कमी होती है तथा इसकी उर्वरता भी अपेक्षाकृत कम होती है। धीरे धीरे उर्वर भूमि मरुस्थल में परिवर्तित हो जाती है। इसे Marusthaleekaran कहते हैं। Vanonmoolan से मृदा की जल धारण क्षमता तथा भूमि की ऊपरी सतह से जल के नीचे की ओर अंतःस्रवण पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है, जिसके परिणाम स्वरूप बाढ़ आती है। मृदा के अन्य गुण, जैसे पोषक तत्व, गठन इत्यादि भी Vanonmoolan के कारण प्रभावित होते हैं। हमने कक्षा सात में पढ़ा था कि वनों से हमें अनेक उत्पाद प्राप्त होते हैं। इन उत्पादों की सूची बनाइए। यदि हम वृक्षों की निरंतर कटाई करते रहें तो क्या हमें इन उत्पादों की कमी का सामना करना पड़ेगा?
क्रियाकलाप सात दशमलव दो। Vanonmoolan से वन्य प्राणी जीवन भी प्रभावित होता है। कैसे? इन कारणों की सूची बनाकर अपनी कक्षा में इसकी चर्चा कीजिए। सात दशमलव तीन। वन एवं वन्य प्राणियों का संरक्षण। Vanonmoolan के प्रभाव जानने के पश्चात पहेली एवं बूझो चिंतित थे। वे प्रोफेसर अहमद के पास गए तथा उन्होंने पूछा कि वन एवं वन्य प्राणियों को किस प्रकार बचाया जा सकता है। प्रोफेसर अहमद ने पहेली, बूझो एवं उनके सहपाठियों के लिए जैव मंडल संरक्षित क्षेत्र के भ्रमण का आयोजन किया। इसके लिए उन्होंने पचमढ़ी जैवमंडलीय संरक्षित नामक क्षेत्र को चुना। वे जानते हैं कि इस क्षेत्र के पौधे एवं जंतु ऊपरी हिमालय की श्रृंखलाओं एवं निचले पश्चिमी घाट के समान हैं। प्रोफेसर अहमद का विश्वास है कि इस क्षेत्र की Jaiv Vividhta अनूठी है। उन्होंने वन कर्मचारी श्री माधव जी से जैवमंडलीय संरक्षित क्षेत्र में बच्चों का मार्ग निर्देशन करने का अनुरोध किया। उन्होंने बताया कि जैविक महत्व के क्षेत्रों का संरक्षण हमारी राष्ट्रीय परंपरा का एक भाग है। जैवमंडल पृथ्वी का वो भाग है जिसमें सजीव जीव पाए जाते हैं अथवा जो जीवन यापन के योग्य हैं। Jaiv Vividhta का अर्थ है पृथ्वी पर पाए जाने वाले विभिन्न जीवों की प्रजातियाँ, उनके पारस्परिक संबंध एवं पर्यावरण से उनका संबंध। माधव जी ने बच्चों को समझाया कि हमारे व्यक्तिगत प्रयासों एवं समाज के प्रयासों के अतिरिक्त सरकारी एजेंसियाँ भी वनों एवं वन्य जंतुओं की सुरक्षा हेतु कार्यरत हैं। सरकार उनकी सुरक्षा और संरक्षण हेतु नियम, विधियाँ और नीतियाँ बनाती है। वन्य जंतु Abhyaranya, Rashtriya Udyaan, जैवमंडल संरक्षित क्षेत्र इत्यादि पौधों और जंतुओं के लिए संरक्षित एवं सुरक्षित क्षेत्र हैं। Vanaspatijaat और Pranijaat और उनके आवासों के संरक्षण हेतु संरक्षित क्षेत्र चिन्हित किए गए, जिन्हें वन्यजीव Abhyaranya, Rashtriya Udyaan और Jaivmandal आरक्षित क्षेत्र कहते हैं। वृक्षारोपण, कृषि, चारागाह, वृक्षों की कटाई, शिकार, खाल प्राप्त करने हेतु शिकार यानी पोचिंग इन क्षेत्रों में निषिद्ध हैं। वन्यजीव Abhyaranya वो क्षेत्र जहाँ जंतु एवं उनके आवास किसी भी प्रकार के विक्षोभ से सुरक्षित रहते हैं।
Rashtriya Udyaan, वन्य जंतुओं के लिए आरक्षित क्षेत्र जहाँ वो स्वतंत्र अर्थात निर्बाध रूप से आवास एवं प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग कर सकते हैं। जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, वन्य जीवन, पौधों और जंतु संसाधनों और उस क्षेत्र के आदिवासियों के पारंपरिक ढंग से जीवन यापन हेतु विशाल संरक्षित क्षेत्र। पृष्ठ उनासी। क्रियाकलाप सात दशमलव तीन। अपने जिले, प्रदेश एवं देश के राष्ट्रीय उद्यानों, वन्य जंतु Abhyaranya ओं एवं जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों की संख्या ज्ञात कीजिए। सारणी सात दशमलव एक को भरिए। इन क्षेत्रों को अपने प्रदेश एवं भारत के रेखा चित्र में भी दर्शाइए। सात दशमलव चार, Jaivmandal Aarakshan. प्रोफेसर अहमद एवं माधव जी के साथ बच्चों ने जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में प्रवेश किया। माधव जी ने समझाया कि Jaiv Vividhta के संरक्षण के उद्देश्य से जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र बनाए गए हैं। जैसा कि आप जानते ही हैं, Jaiv Vividhta का अर्थ है किसी क्षेत्र विशेष में पाए जाने वाले सभी पौधों, जंतुओं और सूक्ष्म जीवों की विभिन्न प्रजातियाँ। किसी क्षेत्र का जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र उस क्षेत्र की Jaiv Vividhta एवं संस्कृति को बनाए रखने में सहायक होता है। किसी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र के अंतर्गत अन्य संरक्षित क्षेत्र भी हो सकते हैं। पचमढ़ी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र में सतपुड़ा नामक एक Rashtriya Udyaan तथा बोरी एवं पचमढ़ी चित्र सात दशमलव एक नामक दो वन्य जंतु Abhyaranya आते हैं। सारणी सात दशमलव एक। संरक्षण हेतु सुरक्षित क्षेत्र। इस सारणी के अंतर्गत चार शीर्षक दिए गए हैं। संरक्षित क्षेत्र, Rashtriya Udyaan, वन्य जंतु Abhyaranya, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र। संरक्षित क्षेत्र के नीचे पहले बक्से में लिखा है मेरे जिले में, दूसरे बक्से में लिखा है मेरे प्रदेश में और तीसरे बक्से में मेरे देश में लिखा है। इन तीनों बक्सों के सामने दिखाए गए बक्से खाली हैं। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र सात दशमलव एक दर्शाया गया है। ये पचमढ़ी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र का रेखा चित्र है। इसमें दिखाए गए प्रमुख क्षेत्र हैं पचमढ़ी Abhyaranya, पिपरिया को जाने वाला रास्ता, पनारपानी गेट, पचमढ़ी।
नीमधन, सतपुड़ा Rashtriya Udyaan, बोरी Abhyaranya, बोरी, धैन, चूर्णा, संरक्षित क्षेत्र, पृष्ठ 80 क्रियाकलाप सात दशमलव चार। आपके अपने क्षेत्र में Jaiv Vividhta को विक्षोभित करने वाले कारकों की सूची बनाइए। इनमें से कुछ क्रियाकलाप अनजाने में ही Jaiv Vividhta में विक्षोभ उत्पन्न कर सकते हैं। मनुष्य की इन गतिविधियों की सूची बनाइए, इन्हें कैसे रोका जा सकता है? अपनी कक्षा में इसकी चर्चा कीजिए तथा इसकी संक्षिप्त रिपोर्ट अपनी कॉपी में नोट कीजिए। सात दशमलव पाँच, पेड़ पौधे एवं जीव जंतु। बच्चों ने भ्रमण करते समय जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र की हरियाली संपदा की प्रशंसा की। वे लंबे लंबे सागौन यानी टीक के वृक्षों एवं वन्य प्राणियों को देखकर प्रसन्न थे। पहेली ने अचानक एक खरगोश देखा और उसे पकड़ने का प्रयास किया। वो उसके पीछे दौड़ने लगी। प्रोफेसर अहमद ने उसे रोका। उन्होंने समझाया कि जंतु अपने आवास में प्रसन्न रहते हैं। हमें उनको परेशान नहीं करना चाहिए। माधव जी ने समझाया कि कुछ जंतु एवं पौधे एक क्षेत्र विशेष में पाए जाते हैं। किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले पेड़ पौधे उस क्षेत्र के Vanaspatijaat एवं जीव जंतु Pranijaat कहलाते हैं। साल, सागौन, आम, जामुन, सिल्वर फर्न, अर्जुन इत्यादि Vanaspatijaat हैं तथा चिंकारा, नीलगाय, बाकिंग हिरण, चीतल, तेंदुआ, जंगली कुत्ता, भेड़िया इत्यादि पचमढ़ी Jaivmandal Aarakshan क्षेत्र के Pranijaat हैं। चित्र सात दशमलव दो। इस पृष्ठ पर नीचे चित्र सात दशमलव दो दिखाया गया है। ए, ये जंगली कुत्ते का चित्र है। बी, इस चित्र में चीतल दिखाया गया है। सी, ये भेड़िए का चित्र है। डी, इस चित्र में कैमरे की ओर देखता हुआ जो जीव है वो तेंदुआ है। ई, ये फर्न है। एफ।
ये जामुन के वृक्ष का चित्र है। पृष्ठ इक्यासी। क्रियाकलाप सात दशमलव पाँच। अपने स्थानीय क्षेत्र के Vanaspatijaat और Pranijaat की पहचान कर उनकी सूची बनाइए। सात दशमलव छह। विशेष क्षेत्रीय प्रजाति। बच्चे शीघ्र ही शांतिपूर्वक गहरे वन में प्रविष्ट हो गए। बच्चे एक विशालकाय गिलहरी को देखकर अचंभित रह गए। इस गिलहरी की एक लंबी फरदार पूंछ है। वे इसके विषय में जानने के लिए बहुत उत्सुक हैं। माधव जी ने बताया कि इसे विशाल गिलहरी कहते हैं और ये यहाँ की विशेष क्षेत्रीय Species है। पौधों एवं जंतुओं की वो Species जो किसी विशेष क्षेत्र में विशिष्ट रूप से पाई जाती है, उसे विशेष क्षेत्रीय Species कहते हैं। ये किसी अन्य क्षेत्र में प्राकृतिक रूप से नहीं पाई जाती। किसी विशेष प्रकार का पौधा या जंतु किसी विशेष क्षेत्र, राज्य अथवा देश की विशेष क्षेत्रीय हो सकते हैं। माधव जी ने पचमढ़ी Jaivmandal Aarakshan क्षेत्र में स्थित साल और जंगली आम चित्र सात दशमलव तीन ए के पेड़ को दिखाकर विशेष क्षेत्रीय वनस्पति जगत का उदाहरण दिया। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र सात दशमलव तीन ए दिखाया गया है। ये चित्र जंगली आम के वृक्ष का है। पहेली ने पूछा, मैंने सुना है कि कुछ विशेष क्षेत्रीय Species Vilupt हो सकती हैं। क्या यह सच है? विसन, यानी भारतीय विशाल गिलहरी, चित्र सात दशमलव तीन, तथा उड़ने वाली गिलहरी इस क्षेत्र के विशेष क्षेत्रीय प्राणी हैं। प्रोफेसर अहमद ने बताया कि इनके आवास के नष्ट होने, बढ़ती हुई जनसंख्या एवं नई Species के प्रवेश से विशेष क्षेत्रीय Species के प्राकृतिक आवास पर प्रभाव पड़ सकता है तथा इनके अस्तित्व को भी खतरा हो सकता है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में चित्र सात दशमलव तीन बी दिखाया गया है। ये चित्र विशाल गिलहरी का है। Species सजीवों की समष्टि का वो समूह है जो एक दूसरे से अंतर्जनन करने में सक्षम होते हैं। इसका अर्थ है कि एक जाति के सदस्य केवल अपनी जाति के सदस्यों के साथ अन्य जाति के सदस्यों को छोड़कर जननक्षम संतान उत्पन्न कर सकते हैं। एक जाति के सदस्यों में सामान्य लक्षण पाए जाते हैं।
क्रियाकलाप सात दशमलव छह। जिस क्षेत्र में आप रहते हैं, वहाँ के विशेष क्षेत्रीय पौधों और जंतुओं का पता लगाइए। पृष्ठ बयासी। सात दशमलव सात वन्य प्राणी Abhyaranya. शीघ्र ही पहेली ने एक बोर्ड देखा, जिस पर लिखा हुआ था, पचमढ़ी वन्य प्राणी Abhyaranya. प्रोफेसर अहमद ने बताया कि आरक्षित वनों की तरह ही कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ वन्य प्राणी, जंतु सुरक्षित एवं संरक्षित रहते हैं। इन्हें वन्य प्राणी Abhyaranya कहते हैं। माधव जी पुनः बताते हैं कि Abhyaranya वो स्थान है जहाँ प्राणियों अथवा जंतुओं को मारना या शिकार करना अथवा पकड़ना पूर्णतः निषिद्ध एवं दंडनीय अपराध है। कुछ महत्वपूर्ण Sankatapann वन्य जंतु जैसे कि काले हिरण, श्वेत आँखों वाले हिरण, हाथी, सुनहरी बिल्ली, गुलाबी सिर वाली बत्तख, घड़ियाल, कच्छ मगरमच्छ, अजगर, गेंडा इत्यादि हमारे वन्य प्राणी अभयारण्यों में सुरक्षित एवं संरक्षित हैं। भारतीय अभयारण्यों में अनूठे दृश्य भूमि, बड़े समतल वन, पहाड़ी वन तथा बड़ी नदियों के डेल्टा की झाड़ी भूमि अथवा बुशलैंड हैं। ये अफसोस की बात है कि संरक्षित वन भी जीवों के लिए सुरक्षित नहीं रहे, क्योंकि इनके आसपास के क्षेत्रों में रहने वाले लोग उनका अर्थात वनों का अतिक्रमण करके उन्हें नष्ट कर देते हैं। बच्चों को प्राणी उद्यान यानी चिड़ियाघर भ्रमण की यादें ताजा करने को कहा जाता है। उन्हें स्मरण है कि प्राणी उद्यान भी वो क्षेत्र हैं जहाँ हम प्राणियों, जंतुओं का संरक्षण करते हैं। बूझो ने पूछा, चिड़ियाघर और वन्य प्राणी Abhyaranya में क्या अंतर है? क्रियाकलाप सात दशमलव सात। निकट के चिड़ियाघर यानी प्राणी उद्यान का भ्रमण कीजिए। वहाँ के प्राणियों को किन परिस्थितियों यानी वातावरण में रखा गया है, इसका प्रेक्षण कीजिए। क्या वे जंतुओं के जीवन के लिए उपयुक्त हैं? क्या जंतु प्राकृतिक आवास की अपेक्षा कृत्रिम आवास में रह सकते हैं? आपके विचार में जंतु चिड़ियाघर में अधिक आराम से हैं अथवा प्राकृतिक आवास में? सात दशमलव आठ। Rashtriya Udyaan. सड़क के किनारे एक और बोर्ड लगा था, जिस पर लिखा था, सतपुड़ा Rashtriya Udyaan. बच्चे अब वहाँ जाने के लिए उत्सुक थे। माधव जी ने उन्हें बताया कि यह विशाल आरक्षित क्षेत्र है।
तथा पर्यावरण के संपूर्ण संघटकों का संरक्षण करने में पर्याप्त है। इन्हें Rashtriya Udyaan कहते हैं। ये Vanaspatijaat, Pranijaat, दृश्य भूमि तथा ऐतिहासिक वस्तुओं का संरक्षण करते हैं। सतपुड़ा Rashtriya Udyaan भारत का प्रथम आरक्षित वन है। सर्वोत्तम किस्म की टीक यानी सागौन इस वन में मिलती है। सतपुड़ा Rashtriya Udyaan की चट्टानों में आवास यानी शरण भी स्थित है। ये इन वनों में मनुष्य की गतिविधियों के प्रागैतिहासिक प्रमाण हैं, जिससे हमें आदि मानव के जीवन यापन के बारे में पता चलता है। चट्टानों के इन मानव आवासों में कुछ पेंटिंग कलाकृतियाँ भी मिलती हैं। पचमढ़ी जैवमंडल संरक्षित क्षेत्र में पचपन चट्टान आवास की पहचान की जा चुकी है। जंतु एवं मनुष्य को इन कलाकृतियों में लड़ते हुए, शिकार, नृत्य एवं वाद्य यंत्रों को बजाते हुए दर्शाया गया है। आज भी अनेक आदिवासी जंगल में रहते हैं। जैसे बच्चे आगे बढ़े, उन्हें एक बोर्ड दिखाई दिया, जिस पर लिखा था, सतपुड़ा बाघ आरक्षित क्षेत्र। माधव जी बताते हैं कि हमारी सरकार ने बाघों के संरक्षण हेतु प्रोजेक्ट टाइगर अथवा बाघ परियोजना लागू की। इस परियोजना का उद्देश्य अपने देश में बाघों की उत्तरजीविता एवं संवर्धन करना था। पृष्ठ तिरासी। इस पृष्ठ पर ऊपर चित्र सात दशमलव चार दर्शाया गया है। ये बाघ का चित्र है। चित्र सात दशमलव पाँच। इस चित्र में जंगली भैंसा दिखाया गया है। चित्र सात दशमलव छह। इस चित्र में बारह सिंघा देखा जा सकता है। बूझो ने पूछा, क्या इस वन में बाघ अभी भी पाए जाते हैं? मुझे उम्मीद है कि मैं बाघ देख सकता हूँ। बाघ उन Species में से एक हैं जो धीरे धीरे हमारे वनों से Vilupt होते जा रहे हैं, परंतु सतपुड़ा आरक्षित क्षेत्र में बाघों की संख्या में वृद्धि हो रही है, अतः ये संरक्षण का अनूठा उदाहरण है। किसी समय शेर, हाथी, जंगली भैंसे चित्र सात दशमलव पाँच तथा बारह सिंघा चित्र सात दशमलव छह भी सतपुड़ा Rashtriya Udyaan में पाए जाते थे। वे जंतु जिनकी संख्या एक निर्धारित स्तर से कम होती जा रही है और वे Vilupt हो सकते हैं, Sankatapann जंतु कहलाते हैं।
बूझो को डायनासोर के विषय में याद दिलाया गया, जो लाखों वर्ष पूर्व Vilupt हो चुके थे। कुछ जीवों के प्राकृतिक आवास में व्यवधान होने से उनके अस्तित्व को खतरा पैदा हो गया है। प्रोफेसर अहमद ने बताया कि पौधों और जंतुओं के संरक्षण के उद्देश्य से सभी राष्ट्रीय उद्यानों में कड़े नियम लागू किए जाते हैं। मानवीय गतिविधियाँ जैसे चराना, अवैध शिकार, जानवरों को पकड़ना या मारना, जलावन पौधे की लकड़ी या औषधीय पौधे एकत्र करना स्वीकार्य नहीं है। पहेली ने पूछा, क्या केवल बड़े जंतुओं को ही Vilupt होने का खतरा है? माधव जी पहेली को बताते हैं कि बड़े जंतुओं की अपेक्षा छोटे प्राणियों के Vilupt होने की संभावना कहीं अधिक है। अक्सर हम सांप, मेंढक, छिपकली, चमगादड़ तथा उल्लू इत्यादि को निर्दयता से मार डालते हैं और Paaritantra में उनके महत्व के विषय में सोचते भी नहीं हैं। उनको मारकर हम स्वयं को हानि पहुँचा रहे हैं। यद्यपि वे आकार में छोटे हैं, परंतु Paaritantra में उनके योगदान को अनदेखा नहीं किया जा सकता। वे आहार जाल एवं आहार श्रृंखला के भाग हैं, जिसके बारे में आप कक्षा सात में पढ़ चुके हैं। किसी क्षेत्र के सभी पौधे, प्राणी एवं सूक्ष्म जीव अजैव घटकों जैसे जलवायु, भूमि यानी मिट्टी, नदी, डेल्टा इत्यादि संयुक्त रूप से किसी Paaritantra का निर्माण करते हैं। बूझो ने कहा, मुझे आश्चर्य होगा यदि Sankatapann Species का कोई रिकॉर्ड भी हो। सात दशमलव नौ। Red Data Pustak. प्रोफेसर अहमद बच्चों को Red Data Pustak के विषय में समझाते हैं। वो उनको बताते हैं कि Red Data Pustak वो पुस्तक है जिसमें सभी Sankatapann Species का रिकॉर्ड रखा जाता है। पौधों, जंतुओं और अन्य Species के लिए अलग-अलग रेड डाटा पुस्तकें हैं। Red Data Pustak के विषय में अधिक जानकारी आप कंप्यूटर पर www.wil.gov.in/envis/primates slash page one O two H T M slash new slash N W D C slash plants dot H T M dot से प्राप्त कर सकते हैं। सात दशमलव एक शून्य। प्रवास। माधव जी के निर्देशन में भ्रमण पार्टी गहरे वन में प्रवेश करती है। वो तवा संरक्षित क्षेत्र में कुछ समय आराम करते हैं। पहेली ने नदी के समीप कुछ पक्षी देखे। माधव जी बताते हैं कि ये Pravasi Pakshi हैं। ये पक्षी संसार के अन्य भागों से उड़कर यहाँ आए हैं। जलवायु में परिवर्तन के कारण Pravasi Pakshi प्रत्येक वर्ष सुदूर क्षेत्रों से एक निश्चित समय पर उड़कर आते हैं। वो यहाँ अंडे देने के लिए आते हैं, क्योंकि उनके मूल आवास में बहुत अधिक शीत के कारण वो स्थान उस समय जीवन यापन हेतु अनुकूल नहीं होता। ऐसे पक्षी जो उड़कर सुदूर क्षेत्रों तक लंबी यात्रा करते हैं, Pravasi Pakshi कहलाते हैं। जैसा कि पहेली ने कक्षा सात में पढ़ा। पहेली ने कहा, क्या होगा जब हमारे पास लकड़ी ही नहीं बचेगी? क्या लकड़ी का कोई विकल्प उपलब्ध है? मैं जानती हूँ कि कागज़ एक महत्वपूर्ण उत्पाद है जो हमें वनों से प्राप्त होता है। मुझे आश्चर्य है कि यदि कागज़ का कोई और विकल्प उपलब्ध हो। सात दशमलव एक एक। कागज़ का पुनः चक्रण। प्रोफेसर अहमद बच्चों का ध्यान Vanonmoolan के एक और कारण की ओर आकर्षित करते हैं। वो उन्हें बताते हैं कि एक टन कागज़ प्राप्त करने के लिए पूर्ण रूपेण विकसित सत्रह वृक्षों को काटा जाता है। अतः हमें कागज़ की बचत करनी चाहिए। प्रोफेसर अहमद ये भी बताते हैं कि उपयोग के लिए कागज़ का पाँच से सात बार तक पुनः चक्रण किया जा सकता है। यदि कोई छात्र दिन में मात्र एक कागज़ की बचत करता है तो हम एक वर्ष में अनेक वृक्ष बचा सकते हैं। हमें कागज़ की बचत करनी चाहिए और इसका पुनः उपयोग एवं पुनः चक्रण करना चाहिए। इसके द्वारा हम न केवल वृक्षों को बचाएँगे, वरन कागज़ उत्पादन के उपयोग में आने वाले जल एवं ऊर्जा की बचत भी कर सकते हैं। इसी के साथ-साथ कागज़ उत्पादन के उपयोग में आने वाले हानिकारक रसायनों में भी कमी आएगी। बूझो ने पूछा, क्या Vanonmoolan का कोई स्थायी हल है? सात दशमलव एक दो।
Punarvropan. प्रोफेसर अहमद का सुझाव है कि Vanonmoolan का उत्तर Punarvropan है। Punarvropan में काटे गए वृक्षों की कमी पूरी करने के उद्देश्य से नए वृक्षों का रोपण करना है। रोपण वाले वृक्ष सामान्यतः उसी Species के होते हैं जो उस वन में पाए जाते हैं। हमें कम से कम उतने वृक्ष तो लगाने ही चाहिए जितने हम काटते हैं। प्राकृतिक रूप से भी वन का Punarvropan हो सकता है। यदि वनोन्मूलित क्षेत्र को अबाधित छोड़ दिया जाए तो ये स्वतः पुनर्स्थापित हो जाता है। प्राकृतिक Punarvropan में मानव गतिविधियों का कोई स्थान नहीं है। हम अपने वनों को अब तक बहुत अधिक नष्ट कर चुके हैं। यदि हमें अगली पीढ़ी के लिए हरी संपदा बनाए रखनी है तो अधिक वृक्षारोपण ही एकमात्र विकल्प है। पृष्ठ पिचासी। प्रोफेसर अहमद ने उन्हें बताया कि भारत वन संरक्षण अधिनियम है। इस अधिनियम का उद्देश्य प्राकृतिक वनों का परिरक्षण और संरक्षण करना है, साथ ही साथ ऐसे उपाय भी करना जिससे वन में और उसके समीप रहने वाले लोगों की आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति हो सके। कुछ समय विश्राम करने के पश्चात माधव जी ने बच्चों को वापस चलने को कहा, क्योंकि सूर्यास्त के पश्चात वन में रुकना ठीक नहीं है। वापस आने के बाद प्रोफेसर अहमद एवं बच्चों ने इस उल्लासपूर्ण अनुभव के लिए माधव जी का आभार व्यक्त किया। पृष्ठ छियासी, प्रमुख शब्द, Jaiv Vividhta, Jaivmandal Aarakshan, संरक्षण, Vanonmoolan, Marusthaleekaran, Paaritantra, Sankatapann Species, विशेष क्षेत्रीय Species, Vilupt, Pranijaat, Vanaspatijaat, Pravasi Pakshi, Rashtriya Udyaan, Red Data Pustak, Punarvropan, Abhyaranya. आपने क्या सीखा? वन्य प्राणी Abhyaranya, Rashtriya Udyaan एवं जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र ऐसे नाम हैं जो वन एवं वन्य प्राणियों का संरक्षण एवं परिरक्षण हेतु बने हैं। Jaiv Vividhta का अर्थ है किसी विशिष्ट क्षेत्र में पाए जाने वाले सजीवों की विभिन्न किस्में।
किसी क्षेत्र के सभी पौधे एवं जंतु उस क्षेत्र के Vanaspatijaat और Pranijaat से जाने जाते हैं। विशेष क्षेत्रीय Species किसी क्षेत्र विशेष में ही पाई जाती हैं। Sankatapann Species वो Species हैं जो Vilupt होने के कगार पर हैं। Red Data Pustak में Sankatapann Species का रिकॉर्ड रहता है। प्रवास वो परिघटना है जिसमें किसी Species का अपने आवास से किसी अन्य आवास में हर वर्ष की विशेष अवधि में विशेषकर प्रजनन हेतु चलन होता है। हमें वृक्ष, ऊर्जा और पानी की बचत करने के लिए कागज़ की बचत, उसका पुनः उपयोग और पुनः चक्रण करना चाहिए। पुनर्वन रोपण नष्ट किए गए वनों को पुनर्स्थापित करने के लिए रोपण करना है। अभ्यास। एक, रिक्त स्थानों की उचित शब्दों द्वारा पूर्ति कीजिए। क, वो क्षेत्र जिसमें जंतु अपने प्राकृतिक आवास में संरक्षित होते हैं, रिक्त स्थान कहलाता है। ख, किसी क्षेत्र विशेष में पाई जाने वाली Species रिक्त स्थान कहलाती हैं। ग, Pravasi Pakshi सुदूर क्षेत्रों से रिक्त स्थान परिवर्तन के कारण पलायन करते हैं। दो, इनमें अंतर स्पष्ट कीजिए। क, वन्य प्राणी उद्यान एवं जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र। ख, चिड़ियाघर एवं Abhyaranya. ग, Sankatapann एवं Vilupt Species. घ, Vanaspatijaat एवं Pranijaat. पृष्ठ सत्तासी। तीन, Vanonmoolan का इन पर क्या प्रभाव पड़ता है? चर्चा कीजिए। क, वन्य प्राणी। ख, पर्यावरण। ग, गाँव, ग्रामीण क्षेत्र। घ, शहर, शहरी क्षेत्र। ड, पृथ्वी। च, अगली पीढ़ी। चार, क्या होगा यदि क, हम वृक्षों की कटाई करते रहे। ख, किसी जंतु का आवास बाधित हो। ग, मिट्टी की ऊपरी परत अनावरित हो जाए। पाँच, संक्षेप में उत्तर दीजिए। क, हमें Jaiv Vividhta का संरक्षण क्यों करना चाहिए? ख, संरक्षित वन भी वन्य जंतुओं के लिए पूर्ण रूप से सुरक्षित नहीं है। क्यों?
ग, कुछ आदिवासी वन यानी जंगल पर निर्भर करते हैं, कैसे? घ, Vanonmoolan के कारक और उनके प्रभाव क्या हैं? ड, Red Data Pustak क्या है? च, प्रवास से आप क्या समझते हैं? छह, फैक्ट्रियों एवं आवास की मांग की आपूर्ति हेतु वनों की अनवरत कटाई हो रही है। क्या इन परियोजनाओं के लिए वृक्षों की कटाई न्याय संगत है? इस पर चर्चा कीजिए तथा एक संक्षिप्त रिपोर्ट तैयार कीजिए। सात, अपने स्थानीय क्षेत्र में हरियाली बनाए रखने में आप किस प्रकार योगदान दे सकते हैं? अपने द्वारा की जाने वाली क्रियाओं की सूची तैयार कीजिए। आठ, Vanonmoolan से वर्षा दर किस प्रकार कम हुई है, समझाइए। नौ, अपने राज्य के राष्ट्रीय उद्यानों के विषय में सूचना एकत्र कीजिए। भारत के रेखा मानचित्र में उनकी स्थिति दर्शाइए। दस, हमें कागज़ की बचत क्यों करनी चाहिए? उन कार्यों की सूची बनाइए जिनके द्वारा आप कागज़ की बचत कर सकते हैं। ग्यारह, दी गई शब्द पहेली को पूरा कीजिए। ऊपर से नीचे की ओर। एक, Vilupt Species की सूचना वाली पुस्तक। दो, पौधों, जंतुओं एवं सूक्ष्म जीवों की किस्में एवं विभिन्नताएँ। पृष्ठ अट्ठासी। बाईं से दाईं ओर। दो, पृथ्वी का वो भाग जिसमें सजीव पाए जाते हैं। तीन, Vilupt हुई Species. चार, एक विशिष्ट आवास में पाई जाने वाली Species. विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएँ। एक, इस सत्र में अपने पड़ोस में कम से कम पाँच विभिन्न पौधे लगाइए तथा उनके बड़े होने तक उनका रखरखाव भी कीजिए। दो, प्रतिज्ञा कीजिए कि इस वर्ष आप अपने मित्रों एवं संबंधियों को उनकी उपलब्धियों अथवा जन्मदिन जैसे अवसर पर न्यूनतम पाँच पौधे उपहार में देंगे तथा उन्हें प्रोत्साहित करेंगे कि वो भी उपहार में पाँच पौधे अपने मित्रों को देंगे। वर्ष के अंत में इस श्रृंखला में उपहार दिए गए पौधों की संख्या ज्ञात कीजिए।
तीन, क्या आदिवासियों को वन के प्रमुख क्षेत्र में रहने से वंचित करना न्याय संगत है? अपनी कक्षा में इस विषय पर चर्चा कीजिए तथा इसके पक्ष एवं विपक्ष के तर्क को अपनी कॉपी में लिखिए। चार, निकट के किसी पार्क की Jaiv Vividhta का अध्ययन कीजिए। इसकी Vanaspatijaat एवं Pranijaat का फोटोग्राफ एवं आरेखित चित्रों सहित एक विस्तृत रिपोर्ट तैयार कीजिए। पाँच, इस अध्याय से आपको जो नई सूचना प्राप्त हुई है उसकी सूची बनाइए। आपको कौन सी सूचना सबसे अच्छी लगी और क्यों? छह, कागज के विभिन्न उपयोगों की सूची बनाइए। मुद्रा के नोट का ध्यानपूर्वक प्रेक्षण कीजिए। क्या आपको नोट के कागज एवं अपनी कॉपी के कागज में कोई अंतर नजर आता है? पता लगाइए कि मुद्रा के नोट के लिए उपयोग किया जाने वाला कागज कहाँ बनता है। सात, कर्नाटक सरकार ने प्रोजेक्ट हाथी नामक परियोजना राज्य में एशियन हाथी की सुरक्षा हेतु प्रारंभ की है। इसके विषय में जानकारी प्राप्त कीजिए तथा अन्य Sankatapann Species के संरक्षण हेतु चलाई गई अन्य परियोजनाओं की जानकारी प्राप्त कीजिए। पृष्ठ नवासी। क्या आप जानते हैं? एक, विश्व में जंगली बाघों की आधी से अधिक संख्या भारत में पाई जाती है। इसी प्रकार पैंसठ प्रतिशत एशियन हाथी, पिचासी प्रतिशत एक सींग वाले गेंडे एवं 100 प्रतिशत एशियन शेर भारत में ही पाए जाते हैं। दो, विश्व के बारह बड़े Jaiv Vividhta वाले देशों में भारत का छठा स्थान है। विश्व के चौंतीस Jaiv Vividhta तप्त स्थलों में से दो भारत में स्थित हैं। ये हैं पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट। ये क्षेत्र Jaiv Vividhta के बहुत धनी हैं। तीन, आज वन्य प्राणियों को सबसे अधिक खतरा अतिक्रमण से उनके आवास नष्ट होने का है। चार, भारत में विश्व की Sankatapann Species की संख्या एक सौ बहत्तर है, जो विश्व की Sankatapann Species का 2.9 प्रतिशत है। पूर्वी हिमालय के तप्त स्थल में पशु और पौधों की Species को शामिल करते हुए लगभग एक वैश्विक Sankatapann Species हैं।
भारत में एशिया की कुछ दुर्लभ प्रजातियाँ जैसे कि बंगाल लोमड़ी, संगमरमरी बिल्ली, एशियाटिक शेर, भारतीय हाथी, एशियन जंगली गधा, भारतीय गेंडा, गौर, जंगली एशियाटिक जल भैंसा इत्यादि पाई जाती हैं। अधिक जानकारी के लिए आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। पर्यावरण एवं वन मंत्रालय, भारत सरकार, पर्यावरण, वन एवं वन्य प्राणी विभाग, पर्यावरण भवन, CGO complex, block B, Lodhi road, New Delhi एक एक शून्य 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 तीन। Website H T T P colon slash E N V four dot N I C dot in. इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय सात यहाँ समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग अमित कुमार, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.